नमस्कार मैं हूं काव्य कॉसिक और आप देख रहे हैं बिहार इंसोर्स इस वक्त की बड़ी खबर मुझपपूर से निकल के आ रही है जो यहां आपको बता दे की सदर अस्पताल के सीनियर कलर के यहां निगरानी का छापा पर रहा है और आपको बता दे की मामला जो है आए से अधिक संपत्ती का बताया जा रहा है भाड़ी संख्या में पुलिस बल जो है पहुंची हुई है निगरानी के ओफिसर पहुंचे सीनियर कलर्ग के कई ठीकानों पे ये चापे मारी चल रही है आचानक हुई चापे मारी के बाद स्वास्त कर्मियों में हरकम पचा हुआ है बड़ी संख्या में पुलिस बलके साथ विजलेंस के अधिकारी कलर्ग के कई ठीकानों पे चापे मारी कर रहे हैं दरसल सदर अस्प पर विजलेंस की टीम छापे मारी कर रही है सीनियर कलर्क सुबो दोजार पर भष्टाचार का आरोप लगा है जो उसके बाद विजलेंस की टीम की दबिस दी गई है आरोप है कि सदर अस्पताल के सीनियर कलर्क गलक तरीके से आयसे अधिक संपत्ति अर्जित कि हैं और इस मामले में विजलेंस की टीम जो है उनके काई ठीकानों पे च्छापे-मारी कर रही है यह इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है कि मुझपरपूर में सदरस्पताल के जो सीनियर कलर्ख है उनके यहाँ च्छापे-मारी पर रही है विजलेंस की टीम निगराणी की टीम पहुंची हुई है जानकारी के मुताबित करोना काल के दुरान सदर अस्पताल में हुए 780 कर्मियों की बहाली और फिर बहाली की प्रक्रिया में नुरस्तर करने के मामले में सुबो दोजह का नाम चर्छा में आये था इस मामले में बरे अस्तर पे पैसा का खेल होने का मामला सामने आया था यानि की जिन कर्मियों का नौकडी लगाए गया था उनसे पैसा लेने का मामला सीनियर कलर पहा और इसी मामले में निगरानी की टीम जो है उनके आवास पे पहुँची हुई है छापे मारी कर रही है भा पुलिस बलको तैनात किया गया है घर के बाहर अभी चापे मारी जो है वो चल ही रही है निगराणी के अधिकारी पहुंचे हुए चापे मारी की जा रही है आपको बदा दे कि अस्थानीय लोगों की माने तो सुबो दोजह कई तरह के कारोबार अस्थापित कर चुके हैं ज पारियों के मालिक हैं सुबो दोजह और इसी को लेकर निगराणी की टीम विजलेंस की टीम जो है उनके आवास पे पहुंची है चापे मारी चल रही है और भाड़ी संख्या में पुलिस बलतैनात है आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे साथी आपको बता दे कि मामल दी है उनके घर पे जाके और रेट जो है अभी चल रहा है चापे मारी चल रही है और अभी जो है कुछ अभी क्लियर नहीं हुआ है अब देखने वाली बात होगी कि चापे मारी के बाद निगराणी की अधिकारी और टीम जो है क्या कुछ निकल के आता है कितना संपत्ति जो है वो आए से अधिक निकल के आता है बताया जा रहा है कि कुरोना काल में उन्होंने कई स्वास्त कर्मी की बहाली की थी और उनसे पैसा लिया था इसी मामले में निग्रानी की टीम छापे मारी कर रही है तो फिलाल के लिए खबर में इतना ही साथ ही चैनल को सब्सक्राइ सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद